दोस्तों, एक प्रोफेशनल ब्लॉग या वेबसाइट बनाने के लिए डोमेन के साथ hosting चाहिए होता है। डोमेन आपके वेबसाइट का नाम होता है और hosting में आपके वेबसाइट के सारे फाइल स्टोर रहते हैं। wordpress tutorial for beginners के सीरीज में अभी तक आपने जाना एक डोमेन क्या होता है, hosting क्या है, अपने कंप्यूटर या लैपटॉप को फ्री में कैसे hosting बनाते हैं और डोमेन मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ कैसे बाई करें। आज का वीडियो सीरीज का फिफ्थ वीडियो है और आज हम जानेंगे hosting कैसे बाई करें और कहां से आप चीपेस्ट प्राइस में best hosting बाई कर सकते हो। अगर आप एक स्टूडेंट हो, आपको बस सीखना है एक वेबसाइट कैसे बनाते हैं और वेबसाइट में काम कैसे करते हैं, तो आपको डोमेन या hosting बाय करने का कोई जरूरत नहीं है। स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली ये वीडियो है, इसमें मैंने आपको बताया है अपने कंप्यूटर को ही कैसे फ्री में एक hosting सर्वर बनाया जाता है और फ्री में डोमेन कहां से लेना है। पर अगर आपको ऑनलाइन इनकम करना है अपने ब्लॉग या वेबसाइट से तो आपको एक अच्छा hosting बाय करना ही पड़ेगा। इसके पीछे का रीजन मैंने इस वीडियो में डिटेल्स में बताया है। अगर आपको चेक करना है तो लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजदीप मिश्रा और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Website Guide Hindi में, जहां पे आपको हर रोज वेबसाइट रिलेटेड कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद साइड में जो बेल आइकॉन है उस पर क्लिक करके अगर आप ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल कर देते हो तो जब भी इस चैनल पे मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। दोस्तों, hosting हमेशा एक ट्रस्टेड कंपनी से ही बाई करना चाहिए, क्योंकि जब आप hosting बाई करते हो तो आपको देखना होता है उस hosting का अपटाइम कैसा है। अगर अपटाइम अच्छा नहीं होगा तो आपका वेबसाइट सर्च इंजन में रैंक होने में बहुत ज्यादा टाइम लगा देगा। साथ ही जिस कंपनी से आप hosting बाई कर रहे हो वहां पे कस्टमर सपोर्ट कैसा है ये भी आपको चेक करना चाहिए। स्क्रीन में जितने भी hosting प्रोवाइडर्स आपको दिख रहे हैं ये सभी ट्रस्टेड है, आप इनमें से किसी भी कंपनी से hosting बाई कर सकते हो। बट अगर आप जानना चाहते हो मैं पर्सनली किसका hosting यूज करता हूं, तो मैं Hostinger का hosting यूज कर रहा हूं। पिछले तीन साल से इस hosting को मैं यूज कर रहा हूं, कभी भी ये एक सेकंड के लिए भी डाउन नहीं गया है, इसमें कोई भी प्रॉब्लम मैंने फेस नहीं किया है। Hostinger में hosting सिक्सटी नाइन रुपीज से शुरू हो जाता है और यहाँ पे आपको सभी hosting प्लान्स में thirty days money back guarantee भी मिलता है। यानी hosting परचेज करने के तीस दिन के अंदर अगर आपको hosting पसंद नहीं आता है तो बिना किसी सवाल जवाब के Hostinger आपको आपका पूरा पैसा रिफंड कर देगा। Hostinger में पेमेंट का बहुत सारा ऑप्शन है, card, UPI, net banking, PayPal के साथ पेटीएम पेमेंट का भी यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है आपको। चलिए जान लेते हैं Hostinger से hosting परचेज करने का पूरा प्रोसेस क्या है। Hostinger के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे आने के बाद ऊपर आपको अलग-अलग प्रकार के hosting सिलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, जैसे कि shared web hosting, cloud hosting और वीपीएस hosting. आपको जैसा hosting बाय करना है आप सिलेक्ट कर लेना। स्मॉल एंड मीडियम वेबसाइट जिसमें दस हज़ार से लेके एक लाख के आसपास मंथली विजिटर आते हैं, उनके लिए शेयर्ड वेब hosting ही बेनिफिशियल होता है। शेयर्ड वेब hosting में आपको तीन प्लान्स देखने को मिलेगा। सिंगल वेब hosting का price only sixty nine rupees per month से शुरू होता है। प्रीमियम और बिजनेस वेब hosting का प्राइस यहाँ पे आप देख सकते हो। सिंगल वेब hosting में आप सिर्फ एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो। Premium and business web hosting में आप अप टू हंड्रेड वेबसाइट्स को होस्ट कर सकते हो। इसीलिए अगर आपको मल्टीपल वेबसाइट बनाना है तो आप प्रीमियम और बिजनेस वेब hosting ही बाय करें।
प्रीमियम और बिजनेस वेब hosting के साथ फ्री डोमेन भी मिलता है। बाकी सभी प्लान्स में आपको free unlimited SSL, Cloudflare protection, 24/7 365 support, 99.9% up time और 30 डेज मनी बैक गारंटी भी मिलता है। Hostinger से hosting बाय करना बहुत ही इजी है। किसी भी प्लान को आप सिलेक्ट करिए, आपको 1 month, 1 year, 2 year and 4 year का प्राइस शो होगा। जितने ज्यादा टाइम के लिए आप hosting बाय करोगे उतना ही ज्यादा डिस्काउंट मिलेगा। सेकंड स्टेप में आपको Hostinger में अपना अकाउंट क्रिएट करना है और उसके लिए आपको अपना ईमेल आईडी यहाँ पे देना होगा। आप यहाँ पे अपना एक ऐसा ईमेल आईडी डालिए जिसको आप एक्सेस कर सकते हो, क्योंकि hosting बाय करने के बाद रिसिप्ट और सी पैनल का इंफॉर्मेशन आपके ईमेल पे ही जाएगा। नेक्स्ट स्टेप आता है पेमेंट ऑप्शन सिलेक्ट करके पेमेंट करने का। पर यहाँ पे जितना प्राइस शो हो रहा है, अगर आपको इसके ऊपर भी एक्स्ट्रा डिस्काउंट लेना है तो यहाँ पे कूपन कोड का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करके YOURTECHNICAL ये वाला कूपन कोड आप अप्लाई कर देना, प्राइस और भी कम हो जाएगा।
अगर आपने Hostinger से hosting और डोमेन परचेज किया है तो कैसे आप उसको सेट कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको अपने Hostinger अकाउंट पे लॉगिन कर लेना होगा। जिस ईमेल आईडी और पासवर्ड का यूज करके आपने अकाउंट क्रिएट किया था और अपना hosting या डोमेन परचेज किया था, उसी ईमेल आईडी और पासवर्ड को देके यहाँ पे लॉगिन कर लीजिए। सबसे पहले लॉगिन करते ही Hostinger के होम स्क्रीन में आपको सारे प्रोडक्ट शो करेंगे जिनको आपने Hostinger से परचेज किया। अगर आपने hosting परचेज किया तो hosting यहाँ पे शो करेगा, अगर आपने डोमेन परचेज किया है तो डोमेन यहाँ पे शो करेगा, और भी जितना प्रोडक्ट आपने यहाँ पे परचेज किया है सभी यहाँ पे शो करेगा और सभी के नीचे पेंडिंग सेटअप लिखा हुआ दिखाएगा अगर आपने सेटअप नहीं किया है तो। तो चलिए अभी इन सभी प्रोडक्ट्स को हम सेटअप करेंगे और कैसे सेटअप करना है चलिए जान लेते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे अपने डोमेन को सेटअप करने वाला हूँ। तो चलिए जान लेते हैं Hostinger में अपने डोमेन को कैसे आप सेटअप कर सकते हो। इसके लिए ये जो डोमेन है इसके साइड में सेटअप का बटन आप देख सकते हो। इस सेटअप के बटन पे मुझे क्लिक करना होगा, आपको भी क्लिक करना है सेटअप के बटन पे। सेटअप के बटन पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपका डिटेल्स यहाँ पे फिल करना है, तो मैं सारा डिटेल्स यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। डोमेन जिसके नाम पे आप रजिस्टर कर रहे हो उस इंसान का पूरा डिटेल्स यहाँ पे फिल करने के बाद आपको सेटअप के बटन पे क्लिक करना है। सेटअप के बटन पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे कंटिन्यू टू कंट्रोल पैनल का जो बटन है इस बटन के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका जो डोमेन है वो रजिस्टर हो जाएगा, बट उसको आपको वेरीफाई करना होगा और वेरिफिकेशन का एक लिंक आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे भेज दिया गया है। यहाँ पे आप देख सकते हो। तो मैं अपना ईमेल आईडी यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। ईमेल पे आए लिंक पे क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पे वेरीफाई ईमेल के बटन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका ईमेल आईडी आपके कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन के साथ मैच हो जाएगा और आपका डोमेन पूरी तरीके से रजिस्टर हो जाएगा। Hostinger में अपने डोमेन को कैसे सेट करना है, अपने डोमेन को कैसे रजिस्टर करना है, ये मैंने आपको बता दिया है। चलिए देख लेते हैं Hostinger में अभी hosting अकाउंट को कैसे सेट करते हैं। यहाँ पे मैं फिर से Hostinger के होम स्क्रीन पे हूँ, क्योंकि डोमेन हमने रजिस्टर कर लिया है इसलिए डोमेन के साइड में सेटअप नहीं दिखा रहा है, बट hosting और बाकी दो प्रोडक्ट के साइड में सेटअप का ऑप्शन दिखा रहा है। अभी हम hosting को सेटअप करने वाला है, इसलिए बिजनेस वेब hosting के साइड में जो सेटअप का बटन है उस सेटअप के बटन पे हमें क्लिक करना होगा।
सेटअप के बटन पे क्लिक करते कुछ इस तरीके का पेज आपको दिखाई देगा। यहाँ पे स्टार्ट नाउ के बटन पे आपको क्लिक करना है। अभी आपको अपने hosting अकाउंट के लिए डोमेन सिलेक्ट करना है, क्योंकि Hostinger से ही हमने एक डोमेन को परचेज किया है, इसलिए यहाँ पे ये वाला ऑप्शन आ रहा है डोमेन चूज करने का। अगर आपने दूसरे किसी प्रोवाइडर से डोमेन को परचेज किया है उसका भी यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, उस डोमेन को भी आप Hostinger के hosting अकाउंट के साथ कनेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे डोमेन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। डोमेन सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है बिल्ड अ न्यू वेबसाइट, या फिर अगर आपका ऑलरेडी एक वेबसाइट या फिर ब्लॉग है तो उसको भी आप यहाँ पे माइग्रेट कर सकते हो इजीली। तो मैं अभी इस प्रोसेस को स्किप करता हूँ क्योंकि मैं आपको पूरी तरीके से फ्रॉम स्क्रैच ये चीज सिखाने वाला हूँ। ये प्रोसीजर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक प्रोफेशनल ब्लॉग या फिर वेबसाइट को बना सकते हो Hostinger का hosting यूज करके। दोस्तों Hostinger के hosting में आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर मिल जाता है। यहीं से आप अपने hosting में wordpress को इंस्टॉल कर सकते हो या फिर वूकॉमर्स को इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ से आप अपने हिसाब से अपने सर्वर को चूज कर सकते हो, आपका जो सर्वर लोकेशन है उसको सिलेक्ट कर सकते हो। और सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे फिनिश सेटअप के बटन पे आपको क्लिक कर देना होगा। दोस्तों आपको बस इन सिंपल स्टेप्स को फॉलो करना है और कुछ ही सेकंड्स के अंदर आपका hosting अकाउंट यहाँ पे बन के रेडी हो जाएगा। अगर आपने यहाँ पे wordpress, वूकॉमर्स या वेबसाइट बिल्डर का यूज करके कोई टेम्पलेट यहाँ पे इंस्टॉल किया था तो आपका वेबसाइट या फिर ब्लॉग यहाँ पे रेडी हो जाएगा। क्योंकि मैंने यहाँ पे अभी तक सेटअप नहीं किया है तो कुछ इस तरीके का पेज यहाँ पे दिखा रहा है। यहीं पे आपको Hostinger का सी पैनल भी देखने को मिल जाता है, यानी जिसको कंट्रोल पैनल कहा जाता है। मैं एक बार सी पैनल को ओपन करता हूँ और Hostinger का सी पैनल कुछ इस टाइप का दिखता है। सी पैनल में यहाँ पे क्या क्या फीचर दिया गया है इसके बारे में हम आने वाले tutorial में जरूर बात करेंगे। आपको मैं इसका यूज भी बताऊंगा और कैसे आप Hostinger के hosting को और डोमेन को यूज करके एक प्रोफेशनल वेबसाइट या फिर ब्लॉग बना सकते हो, इसका भी tutorial आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा। इसलिए अगर आप आने वाले वीडियोस को मिस नहीं करना चाहते तो चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साइड में जो बेल आइकॉन आएगा उस पर क्लिक करके नोटिफिकेशन को एनेबल कर दीजिए ताकि आप मेरे आने वाले किसी भी वीडियो को मिस ना करो। Hostinger में कैसे अपने डोमेन और hosting को सेटअप करना है ये आपने सीख लिया। अभी बात करते हैं कैसे आप SSL certificate को अपने Hostinger के hosting अकाउंट पे इंस्टॉल कर सकते हो, एक्टिवेट कर सकते हो। तो इसके लिए आपको यहाँ पे सेटअप पे क्लिक करना होगा। जो भी डोमेन आपने Hostinger से परचेज किया है उस डोमेन को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना होगा, क्योंकि मैंने एक ही डोमेन परचेज किया है तो यहाँ पे एक ही डोमेन दिखा रहा है और इस डोमेन के साथ मुझे SSL certificate बिल्कुल फ्री में मिला है, मुझे खरीदना नहीं पड़ा है यहाँ पे। तो डोमेन ऑलरेडी सिलेक्टेड है, यहाँ पे अभी एक्टिवेट के बटन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही मैं इस बटन पे क्लिक करूंगा तो कुछ ही सेकंड्स के अंदर मेरा SSL certificate install हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है यहाँ पे ये सारे सेटअप। बने रहिए चैनल के साथ। नेक्स्ट वीडियो में आपको वेबसाइट बिल्डिंग के बारे में, वेबसाइट डेवलपमेंट के बारे में, वेबसाइट डिजाइनिंग के बारे में और भी बहुत कुछ जानने को, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा।
नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन अपने फोन एंड ईमेल में पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल करें। This is a new channel और ये चैनल तभी ग्रो करेगा जब आप सब मिलके सपोर्ट करोगे। So please support this channel, please support this video. आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे और भी वीडियोस बनाने में। Thank you for watching this video.